Elon Musk को खुद की ही कंपनी से निकाल दिया। इनफैक्ट उनकी टीम के मेंबर जब अगले दिन ऑफिस आते तो देखते कि Elon Musk अपने ही डेस्क पे सो रहे हैं, रात को शायद काम करके। अपने समय की सबसे वाहियात कंपनी बनाना। रशिया वालों ने Elon Musk को मुंह पे बोल दिया, बेटा अभी तुम छोटे बच्चे हो, तुमसे ना हो पाएगा। मेरा ना हमेशा से सपना था अमेरिका की वॉल स्ट्रीट घूमने का। Thank you Jhunjhun मामू, आप हम तीनों को भी साथ ले आए। अरे बिट्टू बेटा, ट्रेडिंग में वोलेटिलिटी और फॉरेन ट्रिप में फैमिली साथ हो तो अच्छा रहता है। अभी तो तुम्हें व्हाइट हाउस भी दिखाना है। और टोनी, और तू तो कह रहा था अमेरिका में बड़ी सोनी लड़कियां देखने को मिलेंगी, लेकिन यहाँ तो। और बिट्टू वो देख, आलू मुश्क। अरे नहीं पापा, Elon Musk. अबे नाम में क्या रखा है, बंदे का दाम देख, इतना बड़ा आदमी है और अमीर भी। मैंने तो ये भी सुना है कि ये लोगों को अब मंगल ग्रह पहुंचा देता है।
अरे भैया चोर है ये आदमी, क्रिप्टो के नाम पे पता नहीं कितने लोगों का नुकसान करवा दिया इसने। मेरा भी मंगल के सपने दिखाकर मेरे को कंगाल कर दिया, फेल है ये।
और टोनी, अब तेरा दिमाग ठीक है, इतनी बड़ी कंपनियों का मालिक, अरे दुनिया का सबसे सफल इंसान है ये।
अरे कुछ नहीं है भैया, ये Elon Musk बहुत बार नुकसान किया है इसने। अरे शुरू में तो बिजनेस के मुझसे ही टिप्स लिया करता था।
अब तभी तो नुकसान हुआ है। अब इनकी लड़ाई में कौन जीतेगा ये तो पता नहीं, लेकिन इस बार पापा और चाचा दोनों ही गलत है। आज 19 लाख करोड़ की नेटवर्थ वाले Elon Musk ने अपनी जर्नी में रॉकेट सिर्फ उड़ाए नहीं, उड़ाए भी हैं, यानी बहुत बार फेल भी हो चुके हैं। पर इतनी बड़ी कंपनियों के मालिक और इतने सारे फेलियर्स जानना चाहते हो तो चलो, हे चलो चलो। पूरी दुनिया की हिस्ट्री में किसी इंसान ने अगर किसी कंपनी को खरीदा है, कोई बड़ी बड़ी मैनेजमेंट एक कंपनी को टेक ओवर करती है, तो कभी उस कंपनी में जब जाते हैं पहली बार तो सिंक लेके तो शायद नहीं जाते होंगे। लेकिन Elon Musk का एक वीडियो आपने ज़रूर देखा होगा जिसमें वो ट्विटर के हेडक्वार्टर पहुंचे हैं सिंक लेके, और उनका रीज़न था कि मेरे को यहाँ पे कुछ सफाई करनी है, फिर उसके बाद अपने हाथ भी धोने हैं। तो मतलब था कि थोड़ी गंदगी है इस कंपनी में उनकी नज़र में, जिसको वो साफ करना चाहते हैं। अब Elon Musk एक ऐसा नाम बन चुका है जिसको कई लोग तो कहते हैं कि इस धरती का है ही नहीं, वो एलियन है, क्योंकि इतना कुछ इकट्ठे करना किसी इंसान के बस की बात तो नहीं है। अरे 5000 करोड़ की मार्केट कैपिटलाइजेशन वाली tesla, इसके अलावा the boring company, SpaceX, Neuralink जैसी बड़ी बड़ी छह मल्टीनेशनल कंपनीज के ऑनर Elon Musk. लेकिन ये सिर्फ सक्सेस या सिर्फ पॉजिटिविटी नहीं देखी उन्होंने जिंदगी में, इसके अलावा बहुत फेलियर्स हैं। इनफैक्ट हम आपको इस वीडियो में पांच ऐसे फेलियर्स के बारे में बताने वाले हैं जो Elon Musk ने अपनी जिंदगी में देखे हैं, अपने प्रोफेशनल लाइफ में देखे हैं। तो जो Elon Musk आज की तारीख में आप देखते हैं ना, दुनिया का सबसे अमीर इंसान, बड़ी बड़ी कंपनी का मालिक, वो हमेशा से ऐसा नहीं था। अगर इनकी प्रोफेशनल हिस्ट्री की 10-20 साल देखेंगे ना आप, थोड़ा पेज खंगालेंगे, थोड़ी मेहनत करेंगे तो आपको पता चलेगा कि इस इंसान ने क्या फेलियर्स देखे हैं, उन फेलियर से इंसान क्या सीखा है, क्या इंस्पिरेशन बन सकता है ये। इसकी खुशी को देख के, इसकी सक्सेस को देख के तो इंस्पायर बहुत लोग हैं, लेकिन इनके फेलियर्स को देख के भी बहुत इंस्पिरेशन मिल सकती है। इससे पता लगता है कि आप अगर अपनी लाइफ में एज ऑफ नाउ कुछ अच्छा नहीं कर पा रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि आप नहीं कर पाएंगे। अब Elon Musk की सक्सेस से तो आपने बहुत कुछ सीखा होगा, लेकिन इन फेलियर से आप कितना सीखते हैं ये वीडियो देखने के बाद ही जज कीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं।
अब पांच बड़े बड़े फेलियर्स में से सबसे पहला छोटा सा फेलियर है जब वो एक टीनेजर थे, जब 17-18 साल के, 19 साल के एक लड़के थे, जब जॉब ढूंढने गए थे। उस समय पे Elon Musk एक बहुत शर्मीले, एक अपने आप में रहने वाले इंसान थे, बच्चे थे। अब उस समय वो इंटरनेट, कंप्यूटर्स पे बहुत ज़्यादा फोकस था उनको। उस टाइम पे इतने कंप्यूटर, इतना इंटरनेट फैला नहीं हुआ था जितना आज की तारीख में फैला हुआ है। हम बहुत पहले की बात कर रहे हैं। तो Elon Musk उस समय Netscape नाम की एक कंपनी में इंटरव्यू देना चाहते थे, चाहते थे कि वो वहाँ काम करें, क्योंकि उस समय उस एरिया में जहाँ पे वो रहते थे वहाँ पे सिर्फ वही कंपनी थी जो कंप्यूटर्स में, इंटरनेट में, सॉफ्टवेयर में डील करती थी। वो इंटरव्यू देने के लिए अपना सीवी देते थे, रिज्यूम देते थे, ऑफिस में बैठ के आ जाया करते थे। कई बार उनके ऑफिस में लॉबी में इधर उधर फैले बैठे, लेकिन कुछ खास बात नहीं बनी। जिस दिन इंटरव्यू देने गए, इंटरव्यू में भी अपने आप को सही तरीके से रिप्रेजेंट नहीं कर पाए, जो एक्चुअल थे, जो सोचते थे, जो मन में था इंटरनेट को लेके, लेकिन वो अपनी बातों से शाइनेस के कारण, सिर्फ चुप रहने के कारण या अपने आप में रहने के कारण कुछ बयान नहीं कर पाए, इंटरव्यू में रिजेक्ट कर दिए गए। आज की तारीख में वो Elon Musk क्या ही बोलते हैं, चुप ही नहीं करते हैं, बड़ी बड़ी कंपनी को संभालते हैं, बड़ी बड़ी मैनेजमेंट को संभालते हैं, पब्लिक स्पीचेस देते हैं, और ये नेचुरल हो चुका है उनके लिए। ऐसा नहीं है उन्होंने कोई क्रैश कोर्स किया, कहीं से सीखा, कॉन्फिडेंस आ जाता है बंदे के पास टाइम के साथ। अब आप सोचेंगे अरे यार वो तो Elon Musk है, वो तो बोल ही सकता है। आज बोल सकता है, लेकिन 20 साल पहले शायद नहीं बोल पाता था। आज शायद आप नहीं बोल पाते, लेकिन शायद 10 साल 5 साल बाद आप बोल पाएँ। फेलियर नंबर 2, Elon Musk को खुद की ही कंपनी से निकाल दिया। अब आज की तारीख में Elon Musk ने ट्विटर के सीईओ पराग अग्रवाल को लात मार के बाहर निकाल दिया, लेकिन ये इनके साथ खुद हो चुका है। अब बात है उन्नीस सौ पचानवे की। Silicon Valley नाम की एक जगह है जिसको कैलिफोर्निया कहते हैं यूएस में। तो कैलिफोर्निया में ये Internship कर रहे थे। वहाँ पे अपने ऑफिस से बाहर निकलते हुए उन्होंने देखा कि एक सेल्स पर्सन येलो पेजेस बेच रहा है। अब येलो पेजेस एक तरीके से एक ऑफलाइन कागज़ हुआ करते थे जिसमें किसी कंपनी का नाम, किसी कंपनी के प्रोडक्ट्स के बारे में, उनकी डिटेल्स के बारे में, एड्रेस के बारे में सब कुछ लिखा होता था। तो सेल्समैन को देख के सोचा Elon Musk ने कि यार इसको तो मैं ऑनलाइन कर दूं, अच्छा खासा बिजनेस चलेगा। कर दिया। येलो पेजेस को ऑनलाइन ले गए, कंपनी का एड्रेस, कंपनी के प्रोडक्ट्स, कंपनी की सर्विसेज, इनफैक्ट कहाँ पहुंचाना है, जैसे गूगल मैप आप यूज़ करते हो ना, क्लिक करते हैं पहुंच जाते हैं जहाँ पहुंचना है। तब गूगल मैप हुआ नहीं करते थे। तो Elon Musk ने उस समय एड्रेस तक को मैप करने के लिए, बिजनेसेस तक कस्टमर को पहुंचाने के लिए एक एप्लीकेशन बनाई, नाम रखा जिप2। महीनों तक Elon Musk अपने एक छोटे से ऑफिस में काम करते रहते, रात दिन काम करते, खाते पीते सोते, सब कुछ वहीं ऑफिस में करते। इनफैक्ट उनकी टीम के मेंबर जब अगले दिन ऑफिस आते तो देखते कि Elon Musk अपने ही डेस्क पे सो रहे हैं, रात को शायद काम करके। अब ये मेहनत रंग तब लाई जब इनको मिला फंडिंग। उस टाइम भी फंडिंग मिलती थी, 24 करोड़ रुपए की फंडिंग मिली उस time, which is huge, a lot of money. But दिक्कत यह है कि जब आप फंडिंग ले लेते हैं ना, पैसा ले लेते हैं किसी से, तो इक्विटी देनी पड़ती है, अपना कंट्रोल देना पड़ता है। इनको भी अपने इन्वेस्टर्स को कंट्रोल देना पड़ा।
काम करते थे लेकिन अपने तरीके से करते थे, जो शायद उन इन्वेस्टर्स को पसंद नहीं आया। उन्होंने नया सीईओ हायर कर लिया, कहा कि Elon Musk बढ़िया बनाई कंपनी, लेकिन एक काम करते हैं, आप मत चलाइए इस कंपनी को, एक नया इंसान है, नया बंदा है, बढ़िया काम करता है, कंपनी चला चुका है, इसको सीईओ बनाते हैं, आप ये एक्स वाई जेड रोल कर लीजिए। अब Elon Musk के पास कंट्रोल तो था नहीं, क्योंकि पैसे ले चुके थे कंपनी को बड़ा करने के लिए। Elon Musk के सामने वो कंपनी कुछ और बनती गई, Elon Musk देखते देखते रह गए। कॉम्पैक नाम की एक कंपनी आई जो कि कंप्यूटर बनाया करती थी, वो इंटरेस्टेड थी जिप टू को खरीदने में, खरीद लिया। बोर्ड ने पूछा तक नहीं Elon Musk से खरीदना है या बेचना है नहीं बेचना है, अपनी कंपनी खुद बिकते देखी। हाँ, ये सब में उनको 180 करोड़ रुपए जरूर मिले जब ये कंपनी बिकी, और इन 180 करोड़ का उन्होंने इस्तेमाल किया अपनी अगली कंपनी में, जो कि फेलियर थी। अभी बहुत अच्छी लर्निंग है उन लोगों के लिए जो स्टार्टअप्स बनाते हैं, जो स्टार्टअप्स में पैसा लगाते हैं वो अलग लोग होते हैं, जो स्टार्टअप्स में मेहनत करके उसको बड़ा करते हैं वो अलग लोग होते हैं। जब आप किसी से फंडिंग लेंगे ना तो कंट्रोल आपके पास रहेगा नहीं। यही Elon Musk के साथ हो रहा था। उस केस में आप चाह के भी कुछ नहीं कर सकते। जैसे बड़ी बड़ी कंपनी है ना, आज की तारीख में इन्फोसिस एक बहुत बड़ी कंपनी है जिसने बनाया था ना सात आठ दोस्तों ने मिलके, उनके पास मिला के छः परसेंट रह गई है वो कंपनी, नाइन्टी फोर परसेंट किसी और के पास है। तो कंट्रोल कहाँ से होगा? तो आज की तारीख में इन्फोसिस में क्या होना है या आज की कोई भी छोटी स्टार्टअप में क्या होना है, उसका फैसला जो कंपनी को चलाते हैं ना वो नहीं ले रहे, जो पैसा डाल चुके हैं वो लेते हैं। इनके साथ भी यही हुआ, आज भी यही हो रहा है। तीसरा फेलियर, अपने समय की सबसे वाहियात कंपनी बनाना, एटलीस्ट उस समय ये कहा जाता था। बात है उन्नीस सौ निन्यानवे की। Elon Musk ने एक कंपनी बनाई एक्स डॉट कॉम, अपने कुछ तीन चार दोस्तों के साथ मिलके। अब ये काम क्या करती थी, जो आज की तारीख में पेटीएम जो करता है ना, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपको ऑनलाइन बैंकिंग करना है, आपको कोई भी ऑनलाइन सर्विसेज चाहिए अपने पैसे को लेकर, वो सब कुछ एक्स डॉट कॉम नाम की कंपनी करती थी आज से तेईस साल पहले अमेरिका में। अब उस समय पे इंटरनेट को ही गलत लोग मानते थे, कहते थे कि यार ये चलेगा नहीं, बर्स्ट हो जाएगा। तो बैंकिंग ऑनलाइन दोनों चीज़ें बिल्कुल लोग कहते थे कि ये तो वर्स्ट बिजनेस आइडिया। इनफैक्ट ऐसी वोटिंग भी हुई थी अमेरिका में, टॉप टेन वर्स्ट बिजनेस आइडियाज़ में इस कंपनी को, पेपाल को रखा गया था। हाँ, पेपाल बनी थी एक्स डॉट कॉम को मर्ज करके किसी और कंपनी के साथ, बट एक्चुअल में कंपनी को बनाने वाले शुरुआत में Elon Musk और उनके कुछ दोस्त थे। लोग कह रहे हैं कि फेलियर था, आप फेल हो चुके हो, मत करो ये कंपनी, पैसा टाइम वेस्ट कर रहे हो। Elon Musk ने अपने ही प्रोडक्ट में बार बार इंप्रूवमेंट किया, लगातार लगे रहे, विजन स्ट्रॉन्ग था, बिलीफ स्ट्रॉन्ग थी, और एक पॉइंट इन टाइम पे पेपाल को उस पोजीशन पे ले गए जो आज की तारीख में आप जानते हैं। लेकिन इधर भी इनके साथ एक दिक्कत हुई, ये अपनी एक वेकेशन मनाने के लिए, छुट्टियां मनाने के लिए ऑस्ट्रेलिया गए हुए थे। वहाँ पे पीछे से जहाँ पे इन्वेस्टर्स ने पैसा डाला हुआ है इस कंपनी में, उन सबने डिसाइड किया कि यार अगेन ये सीईओ मटेरियल है नहीं, इनको हटा देते हैं, इनकी जगह कोई और ले आते हैं। उनकी वेकेशन चल रही है, musk वहाँ पे छुट्टियाँ मना रहे हैं, यहाँ से उनको कंपनी से निकाल दिया गया है। जब तक वो वापस आते उनको खुद Elon Musk को मलेरिया हो गया, और उसको रिकवर करने में उनको काफ़ी समय लग गया, जिस चक्कर में वो अपनी कंपनी को वापस उस तरीके से ज्वाइन नहीं कर पाए जिस तरीके से वो करना चाहते थे। अब इस कहानी से आप क्या सीखते हैं? जब सारी कायनात आपकी वॉट लगाने की कोशिश में जुट जाती है तो तो <laughs> यही होना है। तो उस केस में ना रोने मत लग जाओ, विक्टिम मत बन जाओ, मेरे साथ ऐसा हो गया वैसा हो गया। उस चीज़ को एज एन अपॉर्चुनिटी लो, जैसे कि Elon Musk ने लिया, अपनी अगली कंपनी की तरफ फोकस किया, हमेशा सॉल्यूशन की तरफ फोकस किया। यही चीज़ आप भी कर सकते हो, प्रॉब्लम की तरफ नज़र हटा दो, सिर्फ सॉल्यूशन की तरफ देखो। अब जो हो गया है वो हो चुका है, उसको आप कुछ कर नहीं सकते, आपके हाथ में है नहीं, लेकिन सोल्यूशन आगे बढ़ना तो आपके हाथ में है। जो Elon Musk ने किया वही कर लो। चौथा फेलियर, अभी तक जो फेलियर थे ना वो डोमेस्टिक थे, मतलब अमेरिका में हो रहे थे। इस बार ये इंटरनेशनल बेइज्जती करवा के आए, इंटरनेशनल फेलियर था, रशिया में गए। अब देखिए 2001 का समय है, उस समय इंटरनेशनल स्पेस स्टेशंस में या एक्सप्लोर आउटर वर्ल्ड को एक्सप्लोर करने की कुछ बातें चल रही थी। तो Elon Musk ने कहा कि मुझे इस डायरेक्शन में जाना है, मैं फ्यूचरिस्टिक सोच रखता हूँ, मैं अब आउटर स्पेस में जाऊँगा। रशिया पहुंचे अपने कुछ दोस्तों के साथ, कहा कि वहाँ से मिसाइल खरीदेंगे, क्योंकि पैसा तो कमा ही चुके थे, कुछ बिजनेस बनाए थे, वहाँ से पैसा मिला था। अब इतना risk-taker था ये इंसान उस टाइम पे भी कि जितना भी पैसा कमाया था उसको इन्वेस्ट करके स्टॉक मार्केट में या कहीं भी गोल्ड या रियल एस्टेट खरीद के दो तीन दो चार सौ बिल्डिंग खरीद के वहाँ से रिटर्न कमाऊंगा, ऐसी सोच नहीं थी, आज भी नहीं है इनकी। इन्होंने कहा कि मैं उस कमाए हुए पैसे से क्या खरीदूंगा, मिसाइल खरीदूंगा, और अपना जो सपना है ना, जो मेरी सोच है कि आउटर स्पेस में जाना है, उस मिसाइल के थ्रू पूरा करूंगा। रशिया वालों ने क्या किया, रशिया वालों ने कहा कि बिजनेसमैन आ रहा है तो आ जाओ, पैसा ले लो, लेकिन ऐसा नहीं किया। रशिया ने कहा कि अमेरिका से एक बच्चा आ रहा है। रशिया वालों ने Elon Musk को मुंह पे बोल दिया, बेटा अभी तुम छोटे बच्चे हो, तुमसे ना हो पाएगा, एक काम है, अपना प्राइस बढ़ा दिया, जो मिसाइल्स थे जिस रेट पे देते थे उस रेट को बढ़ा दिया और कहा कि ये रेट है, आपको यही लगेगा। अब जो पैसा उन्होंने मांगा उतना पैसा Elon Musk के पास था नहीं, वो डील हो नहीं पाई। Elon Musk खाली हाथ वापस अमेरिका आए, लेकिन ये सोच के आए कि अब मैं अपनी खुद की कंपनी बनाऊंगा, इनफैक्ट जितना भी मेरा पैसा है ना इस कंपनी के रॉकेट्स को लॉन्च करने में लगाऊंगा। एक टीम सेटअप की जिसमें साइंटिस्ट थे, इंजीनियर्स थे, अलग अलग तरह के लोग थे, पूरा का पूरा सेटअप क्रिएट किया। अब कहा अपनी टीम को कि मेरे पास पैसा है 3 रॉकेट्स बनाने का, मुझे पता है कि रॉकेट बनाने जाएंगे तो एकदम से रॉकेट बनेगा नहीं, फेलियर्स होंगे, बट आपको ध्यान रखना है कि आपके पास बजट जो है, आपके सबकी सैलरी और सारे इंफ्रास्ट्रक्चर को मिला के 3 रॉकेट्स का ही। ये बात बड़ी प्रैक्टिकल थी। Elon Musk और उनकी टीम ने पहला रॉकेट बनाया, ऑलमोस्ट सक्सेसफुल हो गया, लेकिन एक्सप्लोड हो गया। कोई बात नहीं, थोड़ा मनोबल टूटता है, लेकिन मूविंग फॉरवर्ड Elon Musk ने फिर कहा कि अभी पैसा है लगा लीजिए। दूसरा रॉकेट बनाया, ये भी फ्लॉप हो गया। तीसरा रॉकेट बनाया, इस बार भी फ्लॉप हो गया। अब दिक्कत यह थी कि पैसा खत्म, लेकिन सपना अभी वहीं पे है। Elon Musk ने कहीं ना कहीं से कैसे भी करके कहाँ से भी अपने नेटवर्क से पैसा क्रिएट किया, कहा कि एक रॉकेट और बनाएंगे। अब ये सोचिए, माइंडसेट सोचिए, जो इंसान आज तक जितना भी काम किया है, जितनी भी कंपनी बनाई है, जितना भी पैसा बनाया था, सारा का सारा लगा चुका है। इनफैक्ट अब जो इस बिजनेस में है उसमें जो पैसा लगा रहा है ना, वो लोगों से मांगा हुआ है। इन केस ये रॉकेट फ्लॉप हो जाता, जो कि ऑब्वियसली नहीं हुआ, इन केस हो जाता, क्या रिस्क टेकिंग एबिलिटी है Elon Musk की कि वो पैसा वापस तो देना ही है ना। Elon Musk तो कोई बैंकरप्ट नहीं है और यूके भी नहीं भाग सकता। अब पॉइंट इज़ कि यहाँ पे उन्होंने पैसा मांग के अपनी टीम को दिया, टीम इस बार सक्सेसफुल रॉकेट लॉन्च कर पाई और Elon Musk ने बनाई spacex. पांचवा फेलियर, इनकी बड़ी बड़ी कंपनी थी tesla और spacex तो आप जानते ही हैं, लेकिन एक ऐसा भी पॉइंट इन टाइम था कुछ साल पहले जब ये दोनों कंपनीज बैंकरप्ट होने वाली थी, दिवालिया होने वाली थी। 2008 का क्राइसिस याद है, जब बड़ी बड़ी अमेरिका की कंपनी, इंडिया की कंपनीज भी बंद हो गई थी। उस समय इन दोनों कंपनीज का भी नंबर आने वाला था, लेकिन बस बचत हो गई। अब पिछले फेलियर में आपने देखा कि Elon Musk के पास पैसे मतलब वांदे हो चुके थे, पैसा था नहीं, रॉकेट बनाना जरूरी था। अब इनकी एक और कंपनी थी गाड़ियों की, tesla, उसको भी चलाना था। अब उस पॉइंट इन टाइम पे Elon Musk के पास दो डिसीजन थे। इनके पास टोटल 300 करोड़ रुपए थे, जो कि अभी लगता है बहुत सारे हैं, लेकिन दो बड़ी बड़ी कंपनी की बात कर रहे हैं हम। उनमें से इनके पास दो डिसीजंस थे। पहला डिसीजन कि किसी एक कंपनी को बचा लें और दूसरी कंपनी को बाय बाय कह दें, उस कंपनी को बड़ा कर लें और फिर शायद दोबारा वापस ले आएं। दूसरा, इस पैसे को आधा आधा बांट दें, जितना जिस कंपनी को चाहिए दोनों कंपनी को दे दें और दोनों पे रिस्क लगाएं कि दोनों अपना काम कर जाएंगे। लेकिन इस पर्टिकुलर डिसीजन में थोड़ा दिक्कत ये थी कि हो सकता था कि दोनों कंपनीज बंद हो जाती, लेकिन ऑब्वियसली Elon Musk ने दूसरा ऑप्शन चूज किया। फिर आया 2008। ये एक ऐसा टाइम था जो Elon Musk का डिसीजन था ना कि दोनों कंपनी में थोड़ा थोड़ा पैसा लगाएंगे, दोनों को बड़ा करेंगे, ये डिसीजन गलत होने वाला था, फ्लॉप होने वाला था। इस केस में क्रिसमस आने के दो दिन पहले ये कंप्लीटली एक्सपेक्टेशन था कि ये दोनों कंपनीज बंद होने वाली हैं, Elon Musk is done, Elon Musk flop हो चुका है। लेकिन जर्मनी के कंपनी डेलमार ने कहा आप हमसे 400 करोड़ रुपए ले लो, अपनी कंपनीज को बचा लो। आज की तारीख में अट्ठावन लाख करोड़ रुपए की मार्केट कैपिटलाइजेशन, आज की तारीख में 6 लाख करोड़ रुपए कमाने वाली tesla <laughs> नहीं बच पाती अगर जर्मनी की कंपनी डेलमार उसको पैसा नहीं देती। कितने? 400 करोड़। इससे कुछ सीख नहीं मिलती, इससे पता चलता है कि अगर इंसान शिद्दत से काम करे, मेहनत से काम करे, तो भगवान बैठा है उसको हेल्प करने के लिए। एक डूबते को तिनके का सहारा होता है। हम 6 लाख करोड़ की बात कर रहे हैं ना, ये 400 करोड़ कुछ नहीं है उसके सामने, तिनका है। लेकिन ये तिनका ही हेल्प किया Elon Musk को उस समय। Elon Musk के पांच फेलियर से फेलियर से आप जो भी सीखना चाहें, आपका खुद का इंटरप्रिटेशन है, लेकिन इससे ये समझ ज़रूर आती है कि फेलियर नाम की कोई चीज़ तो होती ही नहीं है। या तो आप जीतते हैं या तो आप सीखते हैं। इनसे ये भी सीखने को मिलता है कि आप अपनी लाइफ में जो भी करेंगे उसमें आपको बहुत मुश्किलें आएंगी, आप फेल पक्का होंगे, सक्सेस होने के चांसेस इनफैक्ट बहुत कम है, फेलियर होने के चांसेस ऑलमोस्ट बाय डिफॉल्ट है। लेकिन अगर आप अपने काम से प्यार करते हो तो इट्स वर्थ इट. अब एक तो हमने ये सब सीखा, लेकिन आपने इन पांचों फेलियर से खुद क्या सीखा, सोच समझ के ठंडे दिमाग से कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा।